इसी पर नियत पे शक हो रहा है कि क्या ये चुनावी एक स्टंटबाजी था वोट लेने के लिए, और आगे भी चुनावी स्टंटबाजी होगा कि इलेक्शन आएगा उससे पहले धड़ाधड़ नोटिफिकेशन जारी कर देंगे, फिर दो साल तीन साल प्रोसेस चलते रहेगा, उसके नाम पर वोट बटोर लेंगे। लॉ एंड ऑर्डर बिहार में सबसे बड़ा चुनौती किसी भी सरकार के लिए होता है, और लॉ एंड ऑर्डर से कौन निपटता है? पुलिस, दरोगा, सिपाही, और इनका ही सबसे कम अनुपात है बिहार में। लेकिन बिहार ने स्वीकृत किया है, बिहार ने सैंक्शन किया है कि एक लाख पे एक सौ इक्यासी या एक सौ तिरासी पुलिसकर्मी होने चाहिए, हैं छियासी। दावा तो खूब किया जा रहा है, लेकिन अभी तक एक नौ महीना हो गया। आप सोच लीजिए, जो सरकार, जो पार्टी जो है वो कहती थी कि हम पहले कैबिनेट में दस लाख, और वो नौ महीने में डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि साठ हजार सत्तर हजार जो बहाली के लिए पहले से है उसको लेकर नोटिफिकेशन। इसका मतलब सीधे सीधे था कि ये चुनावी स्टंटबाजी था। तृतीय सचिवालय सहायक परीक्षा को लेकर 2018 से लेकर 2022 तक हमेशा होता था कि अगले महीने इतना हजार, अगले महीने इतना हजार, और आया कब? चार साल बाद आया वो है कि ये लोकसभा चुनाव से कुछ महीना पहले ये लोग नोटिफिकेशन देंगे और प्रोसेस चलते चलते ये चुनाव को अपना भजा लेंगे, और फिर 25 का चुनाव जब होगा उस समय इसका रिजल्ट दिया जाएगा और उस समय फिर कुछ बहाली दिया जाएगा। फिर
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top और मैं हूं आपके साथ शुभम कुमार झा। दोस्तों, बिहार में नौकरियों का पिटारा कब खुलेगा, इस चीज को लेकर यहाँ के युवा त्रस्त हैं, परेशान हैं, दुखी हैं। नौकरियों के नाम पर आज तक बस युवाओं के साथ छलावा किया गया है, उनके साथ धोखा की गई है, उनको एक भ्रम में रखा गया है कि नौकरियां मिलेंगी, नौकरियां मिलेंगी, पर नौकरियों के नाम पर बस मिला है तो कटोरा। इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए हमारे सहयोगी आदेश पुरी मौजूद हैं। बिहार में युवाओं के साथ कब तक छलावा किया जाएगा, बिहार में नौकरियां कब?
देखिए, इसी का तो इंतज़ार हम लोग भी कर रहे हैं लगातार। हमारे पास भी बहुत सारे छात्रों का फ़ोन, मैसेज या हमारे वीडियो पर कमेंट आते हैं कि कब बहाली आ रही है, और युवाओं को ये आशा तब हो गया जब तेजस्वी यादव सरकार में आए। 2020 का आपको चुनाव याद होगा, पूरे जनसभा में पूरे चुनाव के दौरान तेजस्वी यादव का एक ही मुद्दा था कि मैं जब सरकार में आऊँगा तो पहला जो कैबिनेट होगा, पहला हस्ताक्षर 10 लाख नौकरियों को लेकर होगा। लेकिन आ, सरकार में नहीं आ पाए, लेकिन फिर सरकार में आए, उनको दो साल बाद मौका मिला, और देखिए नौ महीना होने जा रहा है और अभी तक वो बहाली के नाम पर कुछ भी नहीं आया है, केवल दिलासा। देखिए आप 9 सितंबर अगस्त को जब सरकार बना उसके बाद तेजस्वी यादव का बयान आया कि हम अपने वादे को नहीं भूले हैं।
लोग में आशा हुआ, मुझे भी आशा था कि युवा हैं और ज़रूर युवा ये करेंगे, इतना उनका मैनिफेस्टो का सबसे अहम चीज़ था वो, और उसके कारण बिहार के युवाओं ने काफ़ी बढ़ चढ़ के उनको वोट भी दिया। उसके बाद 15 अगस्त को गांधी मैदान के प्रांगण से मुख्यमंत्री ने कहा कि 10 लाख ही नहीं, हम 10 लाख रोजगार भी देंगे, यानी कि 20 लाख युवाओं का कल्याण हम करेंगे दो हज़ार पच्चीस तक। आप सोचिए कि इतना बड़ा बहाली है और अभी तक इसको लेकर कोई काम नहीं चल रहा है। देखा जाए तो जो शिक्षक नियोजन सबसे बड़ा बहाली होने वाला है, केवल वादा पे वादा, तीन चार सालों से कई लाख छात्रों को लटका भटका के रखा गया है। कहने का मतलब है कि केवल ये कहा जा रहा है कि अगले महीने कुछ दिन, बहुत जल्द, बहुत जल्द, बहुत जल्द, कब होगा बहुत जल्द? ये सारे लोग अब ये कहना शुरू कर दिए हैं कि चुनाव के समय में ये कुछ दे देंगे बहाली और उसी के नाम पर ये चले जाएंगे कि हम तो युवाओं को नौकरी दे रहे हैं, नौकरी दे रहे हैं। तो कहने, कहने का मतलब है कि बहुत सारे लोगों ने, छात्रों ने मुझे कहा कि देखिए इनकी नीयत हमको सही नहीं लग रही है, अगर नीयत सही रहता तो ये इस पर काम करते। और सबसे बड़ा बात है कि ये स्टंटबाजी किया गया इसमें, एक, एक, एक क्या कहा जाए, एक ये कहा जाता है ना, ये एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना, एक इवेंट, इवेंट के रूप में सरकार आने के बाद पुरानी नौकरियों की पैकेजिंग करके और नियुक्ति पत्र बांटे गए। ये दिखावा किया गया कि हम नौकरी दे रहे हैं। अरे आप नौकरी नहीं दे रहे थे, वो दस-दस साल पुराना बहाली था। आप बीएसएससी के कैंडिडेट को बुला के आप नियुक्ति पत्र दिए, वो तो ज्वाइन कर लिए थे, आठ साल उनका लगा था प्रोसेस, दो हज़ार जीतन राम मांझी के समय में था। पुलिस बहाली में आप दिए, वो दो साल तीन साल से चल रहा था प्रोसेस, उसके बाद आपने हाथ में दिया वो। यानी कि उस समय दिखाने के लिए किया गया कि हम नौकरी बांट रहे हैं, बड़ा बड़ा प्रोग्राम इवेंट करके, उसके बाद से एकदम चुप्पी। नया बहाली देने को लेकर वो सब जो चीज़ थे वो तो तेजस्वी यादव के आने से पहले पूरा हो चुका था, नया कहाँ आया? इसी पर नियत पे शक हो रहा है कि क्या ये चुनावी एक स्टंटबाजी था वोट लेने के लिए, और आगे भी चुनावी स्टंटबाजी होगा कि इलेक्शन आएगा उससे पहले धड़ाधड़ नोटिफिकेशन जारी कर देंगे, फिर दो साल तीन साल प्रोसेस चलते रहेगा, उसके नाम पर वोट बटोर लेंगे कि हमने तो इतना बहाली निकाला है। तो बहुत सारे युवा हमको फ़ोन करते हैं, जो अभ्यर्थी हैं, जो तैयारी करते हैं, वर्षों से लगे हुए हैं, उनका कहना है कि देखिए हमें इनके अब नीयत पे शक हो रहा है कि इनका नीयत जो है वो नौकरी देने के लिए है या नहीं है।
बिहार अगर नौकरियां नौकरियों की बात करें तो शिक्षा के बाद bihar police daroga sipahi की भर्ती, खासकर युवा काफ़ी त्रस्त हैं, परेशान हैं। वो बार बार नोटिफिकेशन देखते हैं कि कब आएगा बहाली, कब आएगा बहाली, फॉर्म कब भरेंगे, परीक्षा कब देंगे, नौकरी कब होगी। कितने युवाओं का उम्र बीतता जा रहा है, इस पर क्या कहना है?
देखिए पुलिस बहाली जो है ना वो अभी अभी के समय में शिक्षक बहाली के बाद सबसे बड़ा बहाली है। आ, आप देखें तो पिछले साल दिसंबर में कैबिनेट के द्वारा लगभग छियासठ सड़सठ हज़ार के आसपास पुलिसकर्मियों की बहाली को लेकर स्वीकृति दी गई।
कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया, बजट पेश हुआ, उसमें सत्तर हजार बहाली की बात की गई। अभी कुछ दिन पहले लोकसभा में जो राज्य मंत्री हैं, गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने एक प्रश्न के जवाब में कहा कि देश में सबसे कम पब्लिक पुलिस पब्लिक अनुपात जो है वो बिहार में है। ऐसा स्टेट जहां पर लॉ एंड ऑर्डर सरकार का यूएसपी है, लॉ एंड ऑर्डर बिहार में सबसे बड़ा चुनौती किसी भी सरकार के लिए होता है। और लॉ एंड ऑर्डर से कौन निपटता है? पुलिस, दरोगा, सिपाही, और इनका ही सबसे कम अनुपात है बिहार में। उन्होंने बताया कि पचहत्तर है प्रति लाख। अगले दिन bihar police के द्वारा एक करेक्शन किया गया कि नहीं, उस जनसंख्या पर देखें तो छियासी है। लेकिन बिहार ने स्वीकृत किया है, बिहार ने सैंक्शन किया है कि एक लाख पे एक सौ इक्यासी या एक सौ तिरासी पुलिसकर्मी होने चाहिए, है छियासी। आप सोचिए पहले कि लगभग आधे से भी कम है। और बहाली को लेकर आगे हम देखें तो केवल वादा किया जा रहा है। कहने का मतलब है अभी तक बहाली के सूरत में, नोटिफिकेशन की सूरत में एक भी बहाली को लेकर अभी तक किसी आयोग ने जो पुलिस की भर्ती करते हैं उनके द्वारा नोटिफिकेशन नहीं दिया गया है। वो भी कैसे देंगे? आखिर सरकार जब उनको हरी झंडी दिखा देगी तो, तो बहाली का प्रक्रिया शुरू कर देंगे वो। लेकिन वो उनके पास अभी तक कुछ भी नहीं आया है। और इसमें दावा किया जा रहा है कि बीस हज़ार दरोगा का बहाली है, इतना है, पैंतीस हज़ार सिपाही का बहाली है, ड्राइवर का बहाली है, बहुत सारा बहाली, दावा तो खूब किया जा रहा है। लेकिन अभी तक एक नौ महीना हो गया, आप सोच लीजिए, जो सरकार, जो पार्टी जो है वो कहती थी कि हम पहले कैबिनेट में दस लाख, और वो नौ महीने में डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि साठ हज़ार सत्तर हज़ार जो बहाली के लिए पहले से है उसको लेकर नोटिफिकेशन। इसका मतलब सीधे सीधे था कि ये चुनावी स्टंटबाजी था। अगर उतना अगर इनके पास तैयारी रहता, पहले से तैयारी किए रहते कितने विभाग में कितना सीट खाली है, कैसे उसका ये किया जाएगा, तब तब तो ये अभी तक दे दिए रहते नोटिफिकेशन। इसका मतलब था कि तेजस्वी यादव पूर्ण बहुमत आता भी तो भी वो नहीं देने जा रहे थे। और उससे पहले भी नीतीश कुमार चुनावी रैली में बोले थे कि इतना पैसा आएगा कहाँ से, लेकिन महागठबंधन में आ गए तो उसके बाद कह रहे हैं कि हम देंगे, पता नहीं कहाँ से देंगे वो। लेकिन चलिए वादा किए हैं, इस तरह वादा नहीं करते हैं, कुछ अपना जुगाड़ किए होंगे उसका। लेकिन अभी तक पुलिस बहाली में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। कुछ दिन पहले पेपर में दिया गया था कि जून में आएगा, लेकिन हम पेपर पर भी कैसे विश्वास करें। देखिए उन लोगों को भी सूचना दे दिया जाता है, वो लोग छाप देते हैं, लेकिन उन लोग को भी भ्रम में रखा जाता है, क्योंकि हम गवाह हैं, हम चाहे हजारों युवा गवाह होंगे कि बहालियों को लेकर पेपरबाजी खूब हुआ है। तृतीय सचिवालय सहायक परीक्षा को लेकर 2018 से लेकर 2022 तक हमेशा होता था कि अगले महीने इतना हजार, अगले महीने इतना हजार, और आया कब? चार साल बाद आया वो।
तो जून में हम कैसे विश्वास कर लें? और आने वाला तो था वो जनवरी फरवरी में ही, अक्टूबर नवंबर से सिपाही सिपाही भर्ती के लिए आने वाला था, आज अप्रैल आ गया, अभी तक नहीं आया। तो देखिए क्या होता है, क्या मामला फंसा हुआ है। ये देखिए, हमको पूरा लगता है कि ये लोकसभा चुनाव से कुछ महीना पहले ये लोग नोटिफिकेशन देंगे और प्रोसेस चलते चलते ये चुनाव को अपना भजा लेंगे और फिर 25 का चुनाव जब होगा तो उस समय इसका रिजल्ट दिया जाएगा और उस समय फिर कुछ बहाली दिया जाएगा, फिर उसके बाद ही ठंडे बस्ते में चला जाएगा।
ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा, खासकर बात करें पारदर्शिता की, ट्रांसपेरेंसी की, तो बीपीएससी ने थोड़ा बहुत साफ कर दिया है, पर दरोगा सिपाही में पारदर्शिता किस प्रकार देखते हैं?
देखिए, बीपीएससी में तो बहुत सुधार हुआ, हम लोग भी सोचे नहीं थे। जो जो आप, आपको तो नहीं पता है, लेकिन बहुत सारे हमारे व्यूअर हैं जिन जिन्हें पता है कि हमने लगातार बीपीएससी में बहुत सारे मुद्दों को रखा। जैसे कि आ, जो क्वेश्चन, जो सबसे पहले परीक्षा कैलेंडर की हम लोग मांग करते थे, हम उठाते थे क्योंकि हम भी पहले कैंडिडेट रहे हुए हैं और देखते थे तीन तीन साल एक परीक्षा में लग जाता था। बहुत हमारे साथ युवा जो हैं वो कहते थे कि आप पहले से इस आयोग का कैलेंडर ही नहीं है। कैलेंडर देते थे दो दो महीना का, पीटी का कैलेंडर, फिर मेंस का कैलेंडर, फुल फ्लेज्ड कैलेंडर नहीं आता था। लेकिन जब से अध्यक्ष बने अतुल प्रसाद जी और पिछले साल बीपीएससी में जो बड़ा बड़ा कांड सब हुआ उसके बाद इनको लाया गया, उन्होंने सबसे पहले परीक्षा कैलेंडर दिया। फिर से आपको हर एक चीज़ में वो राय लेना शुरू किए, व्यवस्था को हर एक तरह से पारदर्शी बनाने का प्रयास किया गया और काफ़ी हद तक जो है बीपीएससी इसमें सफल रहा है। और हम लोग को भी लग रहा है कि नहीं, ऐसे ही आयोग को काम करना चाहिए। और अभी कहें तो बीपीएससी अभी क्या कहा जाए, अपने पूरे आ, वेश को बदल दिया उसने, पूरे कार्य प्रणाली को बदल दिया और इतना अभी वो सटीक हुआ है कि इसका अनुकरण करना चाहिए अन्य आयोग को। अब देखिए ना, दरोगा की बीएसएससी की बहाली होती है, सबसे पहले देख लीजिए आप, क्वेश्चन पेपर ही नहीं दिया जाता है, क्वेश्चन पेपर नहीं दिया जाता है। आप नर्सरी से लेकर एमए तक परीक्षा देते हैं, आपको अपना क्वेश्चन पेपर तो दिया जाता है ना। लेकिन ये बताइए कि ये पुलिस की बहाली हो रही है, कर्मचारी की बहाली हो रही है, सचिवालय में काम करने वाले हैं, इतना टफ कंपटीशन होता है, इसमें कई बार भ्रष्टाचार के आरोप लगे हुए हैं, कोर्ट में मामला जाता है, कोर्ट से फटकार लगती है, सीधे क्लियर कट जो है वो गलती खामी नजर आता है, उसके बावजूद भी ये क्वेश्चन पेपर नहीं देते हैं। क्वेश्चन पेपर नहीं देना ही सबसे बड़ा इनके कार्यप्रणाली पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। दूसरा चीज, आप ओएमआर सीट जो है उसमें कार्बन नीचे लगवा के उसको रंगवाते हैं। नियम इसके लिए, ये पारदर्शिता के लिए नियम बनाया गया था कि कितने लोग हो जाएं, बाद में कहते हैं कि नहीं मैंने इतना रंगा था, इतना रंगा था, आप गलत दे दिए, तो उसमें एक साक्ष्य के रूप में दे दिया जाता है कि आपने जो गोला रंगा आप रखिए, बाद में हम आंसर की देंगे, उसका जवाब देंगे, आप मिलाइए आप कितना सही है। मीन्स कहने का मतलब है कि आयोग के पास भी एक रहता है प्रूफ कि हमने कुछ गलत नहीं किया है। लेकिन यहाँ के आयोग देखिए, वो रंगवाते हैं, खासकर दरोगा का आयोग, लेकिन छात्रों को वो देते नहीं हैं। समझिए कितना बड़ा ये हिम्मत, हिम्मत कहिए कि जिस पर लिखा हुआ है फॉर Student कॉपी, अब वो देते नहीं है, खुलेआम नहीं देते हैं। पूरा देश दुनिया जानता है कि इस परीक्षा में इस तरह होता नहीं देते हैं आप। और उसके बाद क्या होता है, आंसर की आप नहीं देते हैं। आंसर की देने के बाद केवल आप इंडेक्स बता देते हैं। इंडेक्स बताते हैं, बताने के बाद छात्र जो हैं सड़क पर उतर आते हैं, हजारों हजार की संख्या में छात्र आ जाते हैं कि नहीं मेरा गलत दिया गया है, मैंने इतना सही किया है, मेरा नहीं हुआ, मेरे कम वाले का हो गया। अब वो सही बोल रहे हैं या गलत बोल रहे हैं, लेकिन आयोग तो प्रूफ देने की स्थिति में नहीं रहता है, उनको प्रूफ देना चाहिए कि आप झूठ बोल रहे हैं। और इसी कारण हम लोग को भी खबर करना पड़ता है। क्यों नहीं करेंगे जब उतने हजार छात्र है। बता दें आपको चौबीस सौ छियालीस का बहाली हुआ था, पांच पांच बड़ा आंदोलन हुआ था पटना में, गिरफ्तारियां हुई, लाठी चला, क्या क्या नहीं हुआ, लेकिन आयोग को कोई जू तक नहीं रेंगा। कहते हैं कि हम पारदर्शी ले, कैसे पारदर्शी लेते हैं? आपसे जब मांगा जाता है आरटीआई से जवाब, तो आप पहले बोलते हैं कि ऑन प्रोसेस है, परीक्षा नहीं दे सकते हैं, और बाद में जब मांगा जाता है तो कहते हैं नीलामी हो गया। कहा जाए ना, दम रंगबाजी कहा जाए, दम रंगबाजी वाला क्या होता है कि भाई हमको, हम जो दे दिए वो दे दिए। तो ये पारदर्शिता जो है जब तक नहीं आप लाएंगे तब तक उस बहाली को लॉटरी सिस्टम के अलावा मैं कुछ नहीं मान सकता हूं कि लॉटरी आप लगा, लॉटरी भी क्या छात्रों के लिए लॉटरी है। अगर ऊपर से नीयत सही नहीं है, वो नहीं दे रहे हैं, इसका मतलब नीयत में उनके कुछ खोट है, और उसका मतलब है कि वो जो है पहले से सिलेक्टेड है, एक प्रोसेस दिखाने के लिए। जिस तरह नहीं होता था कि आप सुनते होंगे सद्दाम हुसैन अपने इराक में चुनाव कराते थे, कहने के लिए कि चुनाव हो रहा है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, लेकिन उसमें सबको पता रहता था कि जो अपोजिशन में वो अपने ही से खड़ा करते थे और दस दो चार पाँच दस वोट उनको दे देते थे कि हाँ भाई चुनाव हुआ। वही हिसाब हुआ कि परीक्षा ले रहे हैं। अब हम अब कितने छात्र तो कहते हैं कि <laughs> इनको जिनको लेना है वो फॉर्म भरते समय ही क्लियर हो जाता है, लेकिन ये दिखाने के लिए लेते हैं कि हाँ भाई परीक्षा ले रहे हैं, पता नहीं कितना सच्चाई है। लेकिन कोर्ट में मामला जाता है, कोर्ट से फटकार लगता है, कोर्ट के चलते इनको एक्स्ट्रा रिजल्ट देना पड़ता है बहुत बार। और जब से दरोगा बहाली बिहार में हुआ है, शायद एक बाईस सौ तेरह को अगर हम छोड़ दें तो शायद ही ऐसा कोई परीक्षा ना रहा हो जो कोर्ट में ना गया हो, जिसके लिए धरना प्रदर्शन लाठीचार्ज ना हुआ हो। तो पारदर्शिता बहुत बड़ा मुद्दा है और बहुत बड़ी संख्या में इससे बहाली होती है। जो बीएसएससी है, आप देखिए इंटर स्तरीय में ही तेरह हज़ार एक सौ बीस पदों के लिए हुई थी, तेरह हज़ार समझिए, आठ दस लाख छात्र एग्जाम दिए थे। अभी जो तृतीय स्नातक स्तरीय हुआ है, नौ लाख फॉर्म फिलअप हुआ था इसके लिए, इक्कीस सौ सीट है। समझिए कितना मारा मारी है। उसमें आप ये जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस होता है, जो कि हर एक परीक्षा यूपीएससी अपनाता है, यूपीएससी पर लोग को इतना विश्वास है जब नहीं भी देता था तब भी लोग को विश्वास होता था, वो देता है, बीपीएससी देता है, लेकिन आप पर <laughs> आप पर सब कोई उंगली उठाता है। आप एक तरह से कहें तो दागदार हैं और तब भी आप नहीं देते हैं। आपको तो देख के और क्लियर करना चाहिए कि नहीं भाई, हमें कोई खोट नहीं है, हमें कोई गलती नहीं है, हमारा परीक्षा निष्पक्ष है, पारदर्शी है, लेकिन वो करते नहीं है। तो पारदर्शिता सबसे बड़ा मुद्दा है। नौकरी देना बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है। नौकरी में आप अयोग्य को शामिल कर ले रहे हैं और योग्य बाहर है, ये अपने आप में प्रधानमंत्री ने क्या कहा कि जो पारदर्शिता है मीन्स योग्यता का सम्मान नहीं होना, ये सबसे बड़ा जुर्म है। योग्यता का सम्मान होना चाहिए और उसके लिए जरूरी क्या है, व्यवस्था को पारदर्शी बनाया जाए। और जब आप उसमें योग्यता का सम्मान नहीं तो बिहार में कैसे इसका अच्छा होगा। ये आप देखिए, शिक्षक बहाली ही देख लीजिए, अभी निगरानी विभाग ने हाई कोर्ट में बोला कि एक लाख दस हजार शिक्षकों के फोल्डर हमें नहीं मिले हैं। 2015 से ये जांच चल रही है, आठ साल जांच के हो गया। और समझिए कि आठ सालों में 2013 में याचिका दायर हुआ था, समझिए कि पिछले दस सालों में एक लाख से अधिक लोग वैसे शिक्षक बने हुए हैं जो योग्यता नहीं रखते हैं। और आप भी समझिए कि एक लाख से अधिक वैसे लोग सड़कों पे हैं जो योग्यता रखते हैं। समझ रहे हैं ना, कितना बड़ा अन्याय है ये। तो ये सब चीज़ से बचना होगा, ये सब चीज़ सुधार करना होगा। केवल नौकरी देने से मतलब नहीं है, योग्य लोगों को नौकरी मिले, एक अच्छा व्यवस्था बनाया जाए, एक पारदर्शी व्यवस्था बनाया जाए, एक समय सीमा के अंदर उसको रखा जाए, तब बहाली किया जाए। तो देखिए नौ महीना तो हो गया, जून में अब हल्ला है, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है अगर जून में ये लोग बोल रहे हैं, जून में अगर पेपर को दिया गया तो जून में बहाली नहीं आने जा रही है। क्योंकि मैंने देखा है कि जब जब ये पेपरबाजी होता है, जो समय दिया जाता है उस समय बहाली का नोटिफिकेशन नहीं आता है। लेकिन मैं आशा करूंगा कि मेरा जो ये प्रिडिक्शन है ये गलत हो और जून में आ जाए, क्योंकि छात्र इसमें पिस रहे हैं, बहुत बड़ी संख्या में छात्र जो हैं वो पिस रहे हैं, इसके इंतजार में बैठे हुए हैं। और आप देखो तो अभी कोई बहाली नहीं है, न पुलिस सेक्टर में बहाली है, न बीएसएससी में बहाली है, बीपीएससी में भी अभी नहीं है। अभी देखा जाए तो अभी उनहत्तरवीं का नहीं आया है नोटिफिकेशन। अब देखा जाए तो फिर से अब शिक्षक बहाली में आप देख ही रहे हैं कि लाठी डंडा खा ही रहे हैं, कितने दिन से जेल जा रहे हैं। तो ले देकर स्थिति यही है कि छात्र जो हैं वो इंतजार में बैठे हुए हैं। सरकार जो है वादे पर वादे, बहुत जल्द बहुत जल्द, एक महीना दो महीना, अब देखिए बहुत जल्द कब आता है।
पारदर्शिता की तो बात हो गई। अब बीपीएससी द्वितीय इंटर स्तरीय जो बहाली है बीएसएससी, उस पर क्या कहना चाहेंगे?
बीएसएससी, हाँ। देखिए बीएसएससी द्वितीय इंटर स्तरीय बहाली जो है वो नितांत जरूरी था आज से पाँच सात साल पहले उसका आना। देखिए मैं एक बात हमेशा बताता हूँ, 2014 में जो प्रथम इंटर स्तरीय बहाली आई तो 2014 में 13,120 कर्मचारियों की ज़रूरत थी। ये बैकलॉग जो है ना 2014 से 10 से लेकर 2014 के बीच में होगा। विभिन्न विभाग भेजे होंगे सरकार को कि हमारे यहाँ ज़रूरत है, तो ये 2014 में आई। ये पूरा हुआ परीक्षा 2022 में, वो भी 2000 सीट पर भर्ती नहीं हो पाया। उसमें 1778 सीट के लिए छात्र जो हैं वो कहाँ कहाँ नहीं, क्या क्या नहीं कर रहे हैं।
देखा हुआ है मैंने।
हाँ, तो ये देखिए कि आप 9-10 साल में आप एक बहाली को पूरा करते हैं। अब 2010 में जो कर्मचारी 2010-11 से देख लीजिए तो 10 साल में कितने हजार कर्मचारी रिटायर किए होंगे, तो जितना आप बहाल किए उससे ज़्यादा खाली रह गया। और हमेशा जो आंकड़ा आता है वो कितने कितने, कभी चालीस हज़ार का, कभी पचास हज़ार का, कभी एक लाख का बहाली का आंकड़ा आता है। तो आप देखिए कि ये बहाली जो है अभी पिछले दस साल में, पिछले बारह तेरह साल पुराना बहाली को पूरा किया गया, उसके बीच में बहाली होगी खाली। अब देखिए ना आप, यूपीएससी, आईएएस, आईपीएस का पद जो होता है वो हर एक साल एग्जाम होता है, तब हर एक साल 200 आईएएस और दो सौ एक सौ अस्सी आईएएस और 200 आईपीएस की जरूरत हो जाती है, और उससे ज़्यादा ज़रूरत है, नहीं हो पाता है। और ये कर्मचारी भी देखिए तो, तो वो तो आईएएस आईपीएस एक डीएम के अंडर में कम से कम डेढ़ हज़ार दो हज़ार कर्मचारी होते होंगे पूरा प्रखंड अनुमंडल मिला के, तो समझिए उसमें कितना जरूरत होता होगा। और उसका बहाली अब दस साल बारह साल लगा देते हैं। तो क्या हो रहा है, एडहॉक बेसिस आज जो रिटायर किए हैं उनको फिर से दो साल तीन साल के लिए जो है कॉन्ट्रैक्ट बना के रखा जा रहा है। तो अब बहाली नहीं कर रहे हैं, बहाली तो रेगुलर बेसिस पर होना चाहिए, हर एक साल होना चाहिए। तो आ, इसको बता दें आपको कि आप पूछ रहे हैं क्या इसको लेकर कोई सुबुगाहट नहीं है, कोई इस पर काम नहीं चल रहा है। जब आयोग के पास आ जाएगा, सरकार द्वारा रिक्ति भेज दी जाएगी तो आयोग नोटिफिकेशन निकाल देगा। लेकिन अभी आपको हम बता दें कि अभी इसको लेकर कोई सूचना, कोई कार्य नहीं चल रहा है सरकार के द्वारा, जबकि ये भी एक बड़ी बहाली है, इसमें भी जल्दी काम होना चाहिए। देखिए कब तक होता है। अभी तो बीएसएससी द्वितीय इंटर स्तरीय को लेकर पेपर में भी खबर नहीं आना शुरू हुआ है, और जब पेपर में आता है उसके दो तीन साल बाद आता है।
बहुत बड़ी बात।
तो अभी तो अभी क्या बोले, अब भगवान करे कि सरकार को कोई इसको सूचना मिले और जल्द से जल्द वो इसके लिए कुछ काम करे, यही हम आशा करेंगे। तो देखिए कब तक आता है बहाली द्वितीय इंटर स्तरीय का, बहुत ज़रूरी है। और ये वैसे कर्मचारी हैं जो कि सरकार के कार्यों को ज़मीन पर उतारते हैं, ब्लॉक में, अनुमंडल में, जिला में, सचिवालय में फाइलों का क्रियान्वयन यही करते हैं, यही ज़मीनी स्तर पर जो है वो योजनाओं को लागू करते हैं, उसको फीडबैक लेते हैं, समीक्षा के लिए ये जो पॉइंट्स होता है ना, जो सर्वे होता है वही ये करते हैं।
तो जब तक ये नहीं रहेंगे तब तक कैसे काम होगा? आप देख ले कितने ब्लॉक हैं, मैं आपको बता दूं कितने ब्लॉक है जहां पर कर्मचारी जो हैं, एक ब्लॉक के अंडर में चौवालीस पैंतालीस डिपार्टमेंट होता है। चौवालीस पैंतालीस बिहार में डिपार्टमेंट है, चौवालीस से पैंतालीस, और सारे का इम्प्लीमेंटेशन अंत में ब्लॉक लेवल से ही होता है। और एक ब्लॉक में कर्मचारी कितने होते हैं, मुझे एक वीडियो साहब ने बताया कि देखिए भाई मेरे पास पैंतालीस डिपार्टमेंट हैं और कर्मचारी हैं छः, कैसे होगा? कैसे करना कि चौवालीस डिपार्टमेंट के काम को लागू करवाना, फिर उसके बाद उसका फीडबैक देखना, कागजी कार्रवाई करना, समीक्षा में भाग लेना, हो ही नहीं सकता है। जब तक आप हमको चौवालीस डिपार्टमेंट है तो उसके लिए हर एक डिपार्टमेंट में दो तीन कर्मचारी हमको चाहिए, तब हम उसको ग्रासरूट लेवल तक योजनाओं को लागू करेंगे। गड़बड़ी कि हम जांच ही नहीं कर पाते हैं, हम देख ही नहीं पाते हैं, हमारे पास ना मेरे पास उतना कर सकते हैं ना मेरे पास कर्मचारी हैं। कर्मचारी रहेंगे तब ना देखेंगे कि कहीं गलत आदमी के हाथ में तो नहीं जा रहा है योजना का पैसा, उसका उपयोग हो रहा है कि नहीं। उनके पास समय ही नहीं है इतना डिपार्टमेंट, पूरा अपना समय पूरा दिन लगा दे तब भी वो काम नहीं कर सकते हैं। तो ऐसा स्थिति है। तो सरकार को अगर सचमुच में अपने प्रोग्राम को, डेवलपमेंट प्रोग्राम को ज़मीन पर उतारना है, तेज़ी से काम करना है, तो इसके लिए आपको कर्मचारियों की बहाली सही समय से करना होगा। यही आपके प्रमुख शक्ति होते हैं जो आपके काम को आगे करते हैं, तेज करते हैं। एक और बात आपको मैं बता दूं कि बीएसएससी जो है आखिर सब बिहार का सबसे सुस्त आयोग है, ये देश का सबसे सुस्त आयोग है। लेकिन सुस्ती का कारण क्या है? इसका सुस्ती के कारण में एक प्रमुख कारण यह है कि इनके पास ही स्टाफ का कमी है। इनके पास ही, हम लोग जब प्रथम इंटर स्तरीय ये सब परीक्षा को लेकर हमेशा जाते थे और छात्र नेता ये लोग जाते थे, तो उनको लोग बताते थे, उनके ही अधिकारी लोग, कि हमारे पास ही कर्मचारी की कमी है। जो काम करने के लिए जितना बड़ा बड़ा बहाली ये बीएसएससी निकालता है, उसको कम से कम पाँच सौ हजार स्टाफ चाहिए समय से परीक्षा पूरा निकाल। और उनके पास रहते हैं बत्तीस अड़तीस, जिसमें आधा छुट्टी में है, कुछ लोग ये हैं, कैसे हो पाएगा? तो सबसे पहले तो उनको एक स्पेशल बहाली निकालना चाहिए कि बीएसएससी में हमको चाहिए पाँच सौ हज़ार स्टाफ, तब हम आगे बहाली वो कर पाएंगे। ये भी एक कारण है। तो देखिए, अब सरकार का मुझे नहीं लगता है कि ध्यान इधर है। सरकार का ध्यान है सरकार बचाए रखने में या फिर अपने सपनों को पूरा करने में। छात्रों के सपनों से उन्हें भी मतलब हमको कम दिखाई दे रहा है अभी।
चलिए, बहुत बड़ी बात है और हर एक पहलुओं पे इन्होंने सटीक जवाब दिया, सटीक आंसर दिया। और बीपीएससी और बीएसएससी के जो बहाली हैं कब निकल रहा है और किस किस प्रकार का इसमें समस्या आती है, युवाओं कितने, युवा कितने परेशान हैं, इन सभी बातों को जो है इन्होंने रखा और बहुत सटीक जवाब दिया। आप लोग भली बात इस चीज़ पे परिचित होंगे और भली बात इस चीज़ को जान रहे होंगे। तो आपको यह चर्चा परिचर्चा कैसा लगा हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपका अगर, आपकी अगर कोई प्रश्न है वह भी हमारे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। देखते रहिए the Bihar top. धन्यवाद।